हेलो हमारे यूट्यूब फैमिली, आप सभी का मैं स्वागत करती हूँ आप ही के चैनल Patna ki Asha में। आज मैं आपको दाल से बना पिट्ठा बताने जा रही हूँ। देखिए, दाल में इसे बनाना है, बहुत ही अच्छा रेसिपी है फ्रेंड, इसे ज़रूर आप एक बार ट्राई करें। बहुत खाने में टेस्टी और बच्चे लोग को भी बहुत हेल्दी है, बच्चे लोग को बहुत पसंद भी आते हैं। हमारे बच्चे तो बहुत प्रेम से खाते हैं फ्रेंड। और दाल में बना हुआ है तो ये और भी हेल्दी है। देखिए, इस तरीके से मैं सारे आटा जो मैं सान ली हूँ, गूँथ ली हूँ, मैं पहले से आटा को जो है अच्छी तरीके से गूँथ के रखी हुई थी। आप देखिए, मैं सारे को गोल गोल इसी तरीके से बनाऊंगी। हाथ में थोड़ा सा फ्रेंड आटा लगा के उसके बाद देखिए इस तरीके से मुझे बनाना है। आप देख रहे हैं मैं कैसे बना रही हूँ। इसी तरीके से हमें सारे आटा का बना लेना है पिट्ठा। उसके बाद मैं फिर इसे दाल में डालूँगी। अगर हमारा वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लग रहा हो फ्रेंड तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। ये हमारा नया भी नया चैनल है, प्लीज़ इसे सपोर्ट करें फ्रेंड। आपकी सपोर्ट की हमें बहुत ज़रूरत है। देखिए मैं सारे दल पिट्ठी को इसी तरीके से बना के अब उसके बाद मैं इस देखिए मैं दूसरा इसका शेप दे रही हूँ। इस तरीके से इसे दो शेप में बनाना है, एक लंबा में बनाना है, एक त्रिकोण। देखिए मैं एक दो दो डिजाइन में इसे बना रही हूँ, एक लंबा में एक त्रिकोण में। इसे आप अच्छी तरीके से बना लें। और बनाने के बाद इसे मैं सारे को इसी तरीके से बना लूँगी। और बनाने के बाद मैं इसे दाल में बचे हुए दाल का मैं बचे हुए दाल में ही मैं इसे आज बनाने वाली हूँ। हमारा देखिए सारे को मैं इसी तरीके से बना रही हूँ। अगर आपको किसी चीज़ की रेसिपी चाहिए तो प्लीज़ मुझे कमेंट करें, मैं कोशिश करूँगी आपको इसका रेसिपी का बताने का। अगर हमारा वीडियो आपको आपको अच्छा लग रहा होगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें फ्रेंड। अब बेल आइकन का बटन आए उसे भी प्रेस करें। इस तरीके से मैं सारे को बना के अब मैं दिखाती हूँ। देखिए ये हमारा सारा बन चुका है। इस तरीके से देखिए दो दो आकार का मैं बनाई हूँ, एक लंबा में बनाना है इस तरीके से और एक देखिए ये हमारी बेटी बनाई है, छोटी सी बेटी बनाई है। देखिए कितना छोटा सा बनाई है ये देखिए। अब देखिए मैं दाल चढ़ा दी हूँ। अब मेरे बचे हुए दाल थे, देखिए मैं फ्रिज में डाली हुई थी, ये देखिए मैं इसमें डाल दी। अब मैं इसे गर्म पानी में थोड़ा सा दाल को गर्म कर लूँगी, बहुत अच्छी तरीके से इसे गर्म कर ले।
गर्म कर ले दाल को <clears throat> पहले कुकर में, उसके बाद उसको डालें। पानी इसमें थोड़ा सा और पड़ेगा फ्रेंड, गाढ़ा है क्योंकि वो दल पिट्ठी जब इसमें जाएगा तो वो और भी गाढ़ा हो जाएगा। तो उसमें थोड़ा सा मैं पानी और डालूँगी और थोड़ा सा आप ऊपर से हल्दी और नमक स्वाद अनुसार डालें। हल्दी थोड़ा सा डाल दें, कलर थोड़ा सा आ जाएगा और भी अच्छा। देखिए मैं अब थोड़ा सा इसमें पानी डाल दी हूँ। अब मैं इसे थोड़ा सा ढक दूँगी। मैं हल्दी नमक भी डाल दी, थोड़ा पानी भी डाल दी। अब मैं थोड़ा सा इसे गर्म होने के लिए ढकूँगी। अगर मैं इसमें पानी ना डालती फ्रेंड तो ये बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा हो जाता, जो कि खाने में भी अच्छा नहीं लगता। देखिए अब हमारा पानी गर्म हो चुका है। अब मैं धीरे धीरे सारे दल पिट्ठी को, पिट्ठा जो मैं बना के रखी हूँ, सारे मैं इसको इसमें डाल दूँगी। और डालने के बाद जब ये हमारा थोड़ा सा गर्म हो जाएगा, तब मैं, देखिए मैं सारे को इसमें डाल दूँगी। इसी तरीके से धीरे धीरे सारे को इसमें डाल दें। चारों तरफ़ से डालें, एक तरफ़ से ना, चारों तरफ़ से हाथ कर कर के आप डाल दें। बहुत टेस्टी लगता है फ्रेंड, एक बार आप ज़रूर बनाएँ। हालाँकि आप लोग तो बना ही होंगे, ये तो बिहारी रेसिपी है ही, पर एक बार फिर भी आप बनाएँ, बहुत अच्छा, बहुत लाजवाब ये रेसिपी है। देखिए हमारा कुकर भर गया है, तो मैं इसे बर्तन में, दूसरे बर्तन में इसे एक्सचेंज कर दूँगी, क्योंकि ये थोड़ा सा अभी पंद्रह से बीस मिनट ये बहुत अच्छी तरीके से पकेगा, फैलेगा भी ये, इसीलिए मैं बर्तन थोड़ा सा चेंज करूँगी, मैं बड़े बर्तन में ले लूँगी। और जब आप उसमें सारा पिट्ठा डाल दें फ्रेंड, तो एक बार बहुत अच्छी तरीके से चला लें कि कहीं आपका नीचे सटा हुआ तो नहीं है, इसलिए बहुत अच्छी से तरीके से इसे चलाएँ। मैं थोड़ा सा गर्म कर लूँगी पहले, और उसके बाद मैं देखती हूँ कि देखिए मैं दूसरे बर्तन में बता रही थी, मैं बड़े बर्तन में इसे डाल ली कि इसे बनने में आसानी हो और ये बहुत अच्छी तरीके से बन के तैयार हो। देखिए हमारा बन के कुछ इस तरीके से ये रेडी है, ये बन चुका है। देखिए सारा पिट्ठा हमारा ऊपर आ चुका है। इसे हम कहते हैं दल पिट्ठी, दाल में बना हुआ पिट्ठा। आप इसे बच, जब भी आपका दाल रात का बच जाए फ्रेंड, तो आप उसको इस तरीके से बना सकते हैं। देखिए ये हमारा बन चुका है बहुत अच्छी तरीके से। आप पता कैसे करें करें कि ये सीझा है या नहीं, तो आप कोई बर चक्कू या चम्मच से उसमें गरा कर देखें कि वो सीझा है या नहीं, उससे भी आपको पता चल जाएगा। अब देखिए मैं लहसुन और इसे जीरा से थोड़ा सा छौंक लगाऊंगी। लहसुन से मसूर के दाल का टेस्ट बहुत अच्छा आता है फ्रेंड। आप पिट्ठा जब भी बनाएं मसूर के दाल में बनाएं, मसूर के दाल का बना हुआ पिट्ठा बहुत और भी ज़्यादा टेस्टी होता है।
आप इसे मसूर के दाल में ही बनाएँ। अब देखिए मैं इसे मैं छौंकूँगी जीरा से और लहसुन से। मैं गैस पे चढ़ा दी हूँ कलछुन। अब मैं चम्मच जीरा डाल के एक चम्मच मैं इसमें तेल का यूज़ की हूँ, सरसों तेल ले लें। अब मैं थोड़ा लहसुन ले लूँगी और मैं इसके अच्छी तरीके से इसे जब हमारा सुनहरा कलर का हो जाए सब, तब मैं उसमें डाल दूँगी। कुछ मेहनत नहीं है, बहुत सिंपल, बहुत आसान रेसिपी। इससे आसान रेसिपी क्या होगा फ्रेंड। अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर करें और सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें। मैं बार बार आप लोग से रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि प्लीज़ सपोर्ट करें, आपकी सपोर्ट की हमें बहुत ज़रूरत है। अब मैं देखिए इसे छौंक दी हूँ बहुत अच्छी तरीके से। देखिए ये कितना सुंदर लग रहा है, देखिए। अब इसे आप क्या करें, देखिए ये बन के तैयार है इस तरीके से। अब इसे आप गर्मा गर्म खा सकते हैं, चटनी के साथ, चोखा के साथ, किसी भी चीज़ के साथ, चाहे आप ऐसे भी खा सकते हैं। बहुत टेस्टी लाजवाब लगेगा। अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Friend thank you.